कहानी की शुरुआत एक बड़े शहर से होती है। आज शहर का एक अमीर आदमी काफी पैसे लेकर अपने ऑफिस जा रहा था, मगर वो इस बात से पूरी तरह अनजान था कि आज चार लुटेरों की नजर उसके पैसों पर थी। अमीर आदमी जैसे ही अपने ऑफिस के बाहर पहुंचकर अपनी गाड़ी से उतरता है तो सफेद गाड़ी से चारों लुटेरे निकलकर लोगों को डराने के लिए हवाई फायर करते हैं। गोलियों की आवाज पास ही घूम रही पुलिस ने भी सुन ली थी, जिसके बाद वो भी अपनी गाड़ी को दौड़ा देते हैं। उधर लुटेरे भी जल्दी जल्दी पैसे लूट कर भागना चाहते थे। एक लुटेरा अमीर आदमी को चाकू मारकर मार देता है और फिर पैसे लूटकर सभी लुटेरे सफेद गाड़ी में बैठकर भागने लगते हैं। इसी बीच ऑफिस का गार्ड उन्हें रोकने के लिए कई गोलियां चलाता है, जिसमें से एक गोली गाड़ी चलाने वाले लुटेरे के सिर पर लगती है। इस गोली ने लुटेरे की जान ले ली थी, जिसके बाद बाकी के लुटेरे उसे ड्राइविंग सीट से हटाकर गाड़ी चलाने लगते हैं। वैसे गार्ड की एक गोली फ्यूल टैंक पर भी लगी थी और तीनों लुटेरे इस बात से बेखबर थे कि गाड़ी का फ्यूल तेजी से खत्म हो रहा है। लूट के समय चारों लुटेरों ने अपने चेहरों पर नकाब पहन रखे थे ताकि कोई उन्हें पहचान न सके। अब गाड़ी में ब्लेड नाम का लुटेरा पैसे देखता है और फिर गाड़ी चलाने वाले डॉग से कहता है, हमने आज मोटा हाथ मारा है, हम पूरी जिंदगी बिमल चबा सकते हैं, स्पेशल की सिगरेट्स पी सकते हैं। उसकी बात सुनकर तीसरे लुटेरे मोंटी के शरीर की भी गर्मी बढ़ जाती है, जबकि लूट का मास्टरमाइंड डॉग शांति से गाड़ी चला रहा था। थोड़ा आगे जाने पर फ्यूल खत्म हो जाता है, जिसके बाद तीनों लुटेरे गाड़ी को वहीं छोड़कर पास की एक बिल्डिंग में घुस जाते हैं। पुलिस अभी भी उनके पीछे थी, जबकि लुटेरे भागकर पार्किंग एरिया में पहुंच गए थे। देखते ही देखते पार्किंग एरिया में बहुत सारी पुलिस आ जाती है और पुलिस को देखने के बाद डॉग की नजर दो लड़कियों पर पड़ती है। खुद को बचाने के लिए तीनों लुटेरे दोनों लड़कियों को बंधक बना लेते हैं। पुलिस दूर खड़ी सब देख रही थी और उन्हें डराने के लिए ब्लेड एक लड़की को मार देता है। इस कत्ल के बाद ब्लेड काफी डर गया था, क्योंकि उसने पहली बार पुलिस के सामने किसी को मारा था। हालातों को संभालने के लिए डॉग पुलिस से कहता है, पीछे हट जाओ वरना हम दूसरी लड़की को भी मार देंगे। डॉग की धमकी सुनकर पुलिस पीछे हट जाती है, जिसके बाद लुटेरे लड़की को हरी गाड़ी में बिठाकर भाग जाते हैं। अब पूरे शहर की पुलिस हरी गाड़ी के पीछे लग चुकी थी। लुटेरों को भी इस बात का पता था कि पुलिस उनकी गाड़ी को पहचानती है और वो उन्हें ही ढूंढ रही होगी। लुटेरे जल्दी जल्दी हरी गाड़ी से पीछा छुड़ाकर नई गाड़ी में बैठना चाहते थे। इसी दौरान डॉग की नजर रॉबिन नाम के आदमी पर पड़ती है, जो ट्रैफिक सिग्नल के पास अपनी गाड़ी में बैठा था। रॉबिन कहीं जा रहा था, मगर उसने रेड लाइट के कारण अपनी गाड़ी रोक रखी थी। डॉग जल्दी जल्दी उसके पास अपनी गाड़ी रोकता है और फिर रॉबिन को गन दिखाकर उससे लिफ्ट मांगता है। डॉग की धमकी काम करती है और फिर देखते ही देखते वो तीनों लुटेरे लड़की समेत रॉबिन की गाड़ी में बैठकर आगे बढ़ते हैं। गाड़ी के पीछे वाली सीट पर एक बच्चा सो रहा था। डॉग रॉबिन से बच्चे के बारे में पूछता है तो रॉबिन उसे बताता है, मेरा बेटा बीमार और बेहोश है, इसे जल्दी जल्दी हॉस्पिटल लेकर जाना है और मैं उसी तरफ जा रहा था। उसकी बात सुनकर डॉग कहता है कि तुम हॉस्पिटल बाद में जाना, पहले हमें शहर से दूर ले जाओ। रॉबिन उसे समझाने की कोशिश करता है कि मेरा बेटा काफी बीमार है, लेकिन तीनों लुटेरे उसकी कोई बात नहीं मानते। बंधक लड़की का नाम मारिया था।
वो भी लुटेरों को समझाने की कोशिश करती है कि मेरी माँ बीमार है और मेरा घर पहुँचना बहुत जरूरी है, मगर लुटेरे उसकी भी बात नहीं मानते। थक हार कर मारिया और रॉबिन हालातों से समझौता कर लेते हैं और उसी तरह करने लगते हैं जिस तरह डॉक उनसे कहता है। डॉक जल्दी जल्दी शहर से दूर जाना चाहता था और रॉबिन उसी के बताए रास्ते पर गाड़ी चला रहा था। गाड़ी की आगे वाली सीटों पर रॉबिन के साथ मारिया और डॉक बैठे थे, जबकि पिछली सीटों पर ब्लेड और मोंटी बैठे थे और उन दोनों के बीच रॉबिन का बेटा लिटा हुआ था। इसी दौरान डॉग गाड़ी का एफएम ऑन करता है और उसे उसमें न्यूज़ सुनाई देती है। न्यूज़ में पहले तो आज की लूट और लुटेरों के बारे में बताया जाता है, फिर बताया जाता है कि पुलिस ने शहर से बाहर जाने वाले सभी हाईवे बंद कर दिए हैं ताकि लुटेरे शहर से बाहर ना निकल सके। डॉग न्यूज़ सुनने के बाद रॉबिन को शॉर्टकट अपनाने को कहता है और रॉबिन उसी के बताए रास्ते पर गाड़ी चलाने लगता है। इसी दौरान ब्लेड अपने चाकू से गाड़ी की सीट का कवर काटने लग जाता है। रॉबिन को उसकी हरकत का पता चल गया था, लेकिन वो चुप रहता है। ब्लेड ने भी देख लिया था कि रॉबिन उसे चोर आंखों से देख रहा है और उसे डराने के लिए वो पिछली सीट पर चाकू मारता है। रॉबिन को लगा कि ब्लेड ने उसके बच्चे को मार डाला, लेकिन चाकू सीट पर लगा था। ब्लेड की ये हरकत देखकर रॉबिन डॉग से कहता है, अगर मेरा बेटा पीछे रहा तो मैं गाड़ी सही से नहीं चला सकता, मेरा बेटा पीछे सेफ नहीं और मेरा ध्यान बार बार उसकी तरफ जा रहा है। डॉग उसकी बात मान जाता है और उसके कहने पर मोंटी बच्चा उठाकर मारिया को दे देता है। अब बच्चा गाड़ी के आगे था और गाड़ी तेजी से आगे जा रही थी। थोड़ा आगे जाने पर मारिया डॉग से कहती है कि मुझे बाथरूम जाना है। उसकी बात मानकर डॉग खेतों के पास गाड़ी रुकवाता है और फिर मारिया को बाहर आने को कहता है। मारिया के बाहर आने पर डॉग उसे समझा ही रहा था कि भागने की कोशिश मत करना, कि तभी उनके पास से एक बड़ा सा ट्रक गुजरता है। इस ट्रक के कारण लुटेरों का ध्यान मारिया से हट गया था। मारिया इस मौके का फायदा उठाकर भागने लगती है, जिसके बाद मोंटी और ब्लेड उसके पीछे लग जाते हैं। डॉग गाड़ी के पास ही रुका था और कुछ सोचकर वो गाड़ी की चाबी निकाल लेता है ताकि रॉबिन भागने की कोशिश ना करे। उधर ब्लेड और मोंटी ने मारिया को पकड़ लिया था, जिसके बाद मोंटी उसे बहुत मारता है। मोंटी को मारिया की हरकत अच्छी नहीं लगी थी और वो गुस्से में आकर उससे कहता है, तुमने कहा था कि तुम्हें बाथरूम जाना है, अगर तुमने हमारे सामने खड़े होकर बाथरूम नहीं किया तो मैं समझूंगा कि तुम झूठ बोल रही थी और झूठ बोलने वालों को मैं बेरहमी से मार देता हूँ। उसकी बात सुनकर मारिया बहुत डर गई थी और वो खड़े होकर ही बाथरूम करने की तैयारी शुरू कर देती है। मोंटी और ब्लेड उसकी बेबसी देखकर शैतानों की तरह हंस रहे थे। यकीनन इन लोगों की इंसानियत खत्म हो चुकी थी, जहाँ हम इन्हें इंसानियत का दुश्मन भी कह सकते हैं, जो एक लड़की को बाथरूम करते देखकर खुश हो रहे थे। थोड़ी देर बाद गाड़ी फिर से आगे बढ़ने लगी थी। इस बार मारिया गाड़ी की पिछली सीट पर दोनों लुटेरों के बीच बैठी थी। बच्चा आगे वाली सीट पर रॉबिन के पास था। इसी बीच गाड़ी का फ्यूल कम होने लगता है, जिसे देखकर डॉग कहता है, आगे जो भी स्टेशन आएगा हम वहीं से फ्यूल भरवा लेंगे। थोड़ा आगे जाने पर उनकी गाड़ी एक स्टेशन के बाहर आकर रुकती है। इस स्टेशन के पास एक बड़ा सा स्टोर था।
जहाँ आकर मोंटी अपने लिए दारू और बाकियों के लिए खाने पीने का सामान खरीदता है। कुछ ही देर बाद गाड़ी फिर से चल पड़ी थी। मोंटी लगातार दारू पी रहा था। जल्द ही दारू का नशा उसके दिमाग पर हावी हो जाता है और वो पास बैठी मारिया से बदतमीजी करनी शुरू कर देता है। डॉग उसे रोकने की कोशिश करता है क्योंकि मोंटी की इस हरकत के कारण किसी भी दूसरी गाड़ी वाले को उन पर शक हो सकता था, मगर डॉग के बार बार कहने पर भी मोंटी नहीं रुकता। अब गाड़ी एक बड़ी सी टनल में जाने वाली थी और डॉग टनल के अंधेरे का फायदा उठाने के लिए अपनी गन निकाल लेता है। गाड़ी जैसे ही टनल में जाती है तो डॉग गोली चलाता है। डॉग ने गोली मोंटी पर चलाई थी और उसकी गोली मोंटी के गले में घुस गई थी। वैसे मोंटी अभी भी जिंदा था और वो अपनी आखिरी साँसें ले रहा था। थोड़ा आगे जाने पर डॉग एक सुनसान जगह पर गाड़ी रुकवाता है, जिसके बाद रॉबिन और ब्लेड जख्मी मोंटी को गाड़ी से बाहर निकालते हैं। फिर वो उसे एक जगह पर रखते हैं, जिसके बाद डॉग उसके माथे पर गोली चलाकर उसे मार देता है। थोड़ी देर बाद गाड़ी फिर से आगे बढ़ने लगती है और आखिर में उसी जगह पहुंच जाती है जहां डॉग आना चाहता था। जी हाँ दोस्तों, डॉग ने पूरी योजना पहले ही बना रखी थी कि लूट के बाद वो कहाँ आएगा और किस गाड़ी में आगे का सफर तय करेगा। अब दोनों लुटेरे रॉबिन और मारिया को गाड़ी से बाहर निकालते हैं, जिसके बाद ब्लेड मारिया को लाल गाड़ी के पास ले जाता है। दोनों लुटेरे अब लाल गाड़ी में मारिया को ले जाना चाहते थे ताकि जरूरत पड़ने पर वो मारिया का इस्तेमाल कर सके। रॉबिन समझ गया था कि अब लुटेरों को उसकी जरूरत नहीं और वो उसे कभी भी मार सकते हैं। वो डॉग से कहता है कि मैं मरने से पहले अपने बेटे को गोद में उठाना चाहता हूँ। डॉग उसकी बात मान लेता है, जिसके बाद वो अपने बेटे को गाड़ी से निकालने लग जाता है। इसी दौरान डॉग लाल गाड़ी की चाबी ब्लेड की तरफ फेंकता है। अब रॉबिन जैसे ही अपने बेटे को बाहर निकालता है तो वो पहले डॉग पर और फिर ब्लेड पर गोली चलाता है। दरअसल रॉबिन ने अपनी छोटी सी गन अपने बेटे के पॉकेट में छुपा रखी थी। इसी दौरान मारिया जैसे ही रॉबिन की तरफ दौड़ती है तो जख्मी ब्लेड उसे भी गोलियां मार देता है। अब रॉबिन एक एक और गोली उन दोनों लुटेरों को मारता है, जिसके बाद वो दोनों लुटेरे मारे जाते हैं। ब्लेड ने जब मारिया पर गोलियां चलाई थी तो उनमें से एक गोली रॉबिन की गाड़ी के टायर पर लगी थी, जिसके बाद वो ब्लेड की लाश से चाबी और लूट के पैसे लेकर लाल गाड़ी में भाग जाता है। थोड़ी देर बाद रॉबिन शहर में था और वो किसी को फोन कर कहता है, तुम्हारा बेटा मेरे कब्जे में है, तुम पैसों का इंतजाम करो, बाकी की बातें बाद में बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, जिसे हम लोग रॉबिन का बेटा समझ रहे थे वो तो किसी और का ही बेटा था। रॉबिन एक किडनैपर था जो बच्चों को अगवा कर फिरौती मांगता था। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।